ये हैं दिनेश लाल यादव निरहुआ, जो अपने आप में एक अलग हैं। लोग इन्हें जुबली स्टार बोलते हैं। आखिर हैं तो निरहुआ, लेकिन निरहुआ वाकई उस गाने को चरितार्थ कर दिए जिस गाने को 20 वर्ष पहले गाया करते थे। कोने कोने बिजली की तार दौड़ाएंगे, केहू जौन किया नहीं करके दिखाएंगे। अखिलेश यादव को भी इन्होंने परास्त कर दिया। जहां लोग कहते हैं कि यादव का गढ़ है वहां भी, लेकिन है तो भैया ये जुबली स्टार जो भी है, लोग इन्हें जुबली स्टार के नाम से जानते हैं। और ये हैं गजब के एक सांसद Azamgarh के, और सांसद साहब जीतने के बाद पहुंचे अपने ही जिले के Azamgarh के बगल में ही पहुंचे और जाकर इन्होंने एक अलग बयान दिया। देखिए इस वीडियो में कि क्या बयान उन्होंने दिया और कहा क्या है यादवों को।
जुबली स्टार दिनेश लाल यादव निरहुआ हमेशा जुबलीबाजी करते रहते हैं। अगर आप देख रहे होंगे तो ये हैं दिनेश लाल यादव निरहुआ जी। कुछ दिन पहले मैंने उनका वीडियो शूट किया, बड़ा आनंदित महसूस हुआ। वाकई सांसद हो तो ऐसा आ, कुछ भी हो, लेकिन फिल्म के साथ साथ रियल में भी जो काम रील में करते थे वही काम रील रियल में भी करने लगे। आज मैं बता दूं कि एक दिन से वीडियो बहुत काफ़ी वायरल हो रहा है, जिस तरह से उन्होंने एक नारा लगा दिया। हमारे देश प्रदेश में अक्सर नारा हमेशा अव्वल रहा है। जिस तरह से बात कर दिया जाए दिनेश लाल यादव निरहुआ की, तो आप फोटो में देख रहे होंगे कि जिस तरह से चल रहे हैं, कहते कुछ और करते कुछ और। मैं, मैं नहीं कहता हूं, ये Azamgarh के लोग कहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मुझे भी कोई जातीय ना दुश्मनी है दिनेश लाल यादव से, ना मतलब वो है, लेकिन हाँ एक मैंने देखा है वाकई सांसद हो तो दिनेश लाल यादव निरहुआ जैसा। कुछ यादवों पर आज एक तंज कसते हुए Azamgarh से चल के आते हैं चंदौली सकलडीहा में एक उद्घाटन समारोह में। पहली बार सांसद होने के बाद पहली बार पहुंचते हैं सकलडीहा। सकलडीहा में पहुंचने के बाद उन्होंने तंज कसते हुए अखिलेश पे सीधा धमाकेदार बोल दिया, कह दिया सभी सच्चे जितने होते हैं सच्चे यादव देश के, बाकी सब अखिलेश के। इतने पे भैया तिल मिला गए यादव। अगर सच्चाई रहा, ये भी तो यादव हैं, और यादवों को अगर ऐसा कहेंगे तो दर्द तो होगा ही। जिस तरह से अगर बात कर लिया जाए तो कुछ लोग का कहना है कि हमेशा विवादित में रहना चाहते हैं, विवादित बन के रहता रहना चाहते हैं, विवादित होकर रहना चाहते हैं दिनेश लाल यादव जी निरहुआ। लेकिन जिस तरह से अगर बात कर लिया जाए दिनेश लाल यादव निरहुआ की, तो कहीं ना कहीं उनमें भी जब से सांसद हुए एक अलग लकीर खींच दिया। Azamgarh की बात कर लिया जाए तो जहां फिल्म की शूटिंग करते हैं वहीं पे जनता दरबार लगाते हैं। Azamgarh के लोग बड़े खुश हैं कि राजा हो तो निरहुआ जैसा। जैसा मैंने पहले भी कह चुका है कि जिस तरह से उन्होंने फिल्म में दर्शाया, 20 साल पहले गाना गाया था कि कोने कोने बिजली की तार दौड़ाएंगे, कोई जो किया नहीं करके दिखाएंगे। वाकई वो कथन को आज सत्य साबित कर दिए। लेकिन जिस तरह से आजकल की जो वीडियो ट्रेंडिंग में चल रही है, जो नारा उन्होंने दे दिया कि sacche_Yadav_Desh_ke baki_sab अखिलेश के, ये कहां तक सही है। उन्होंने ये भी कहा अखिलेश समाजवादी नहीं परिवारवादी है। आखिर इसने अखिलेश और यादव को लेकर अगर देखा जाए तो दिनेश लाल यादव भी यादव हैं, अखिलेश यादव भी यादव हैं, लेकिन यादवों पे कितना यह आरोप साबित होता है, कितना सत्य साबित होता है। कुछ यादव का कहना है कि नहीं निरहुआ ने सही कहा, कुछ लोगों का कहना है कि नहीं अखिलेश यादव पे इतना तीखा तंज अच्छा नहीं है। मैं भी जानता हूं कि जहां से देखा जाए तो अखिलेश यादव कुछ जब ये सांसद नहीं हुआ करते थे, जब ये संस्कृति से जुड़ा करते थे, उस समय अखिलेश यादव ने इन्हें बहुत बड़ा पुरस्कार सम्मानित भी किए थे, अच्छा लगा था। लेकिन क्या ऐसी चल गई कि अखिलेश यादव पे हमेशा तीखा तंज कसते रहते हैं दिनेश लाल यादव निरहुआ जी। अगर देखा जाए तो दिने-, दिनेश लाल यादव निरहुआ जी, अ, बहुत सुशील है, किसी से मिल लेते हैं, किसी से बात करते हैं। लेकिन हाँ, जब बीजेपी और सपा की बात आती है तो बीजेपी और सपा को अखिलेश को इशारे, इशारे में इतना कुछ कह जाते हैं कि देखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आप इस वीडियो को देखकर अब समझ जाएंगे, इस फोटो को देखकर समझते होंगे कि हकीकत क्या है। जिस तरह से अखिलेश यादव पे इन्होंने तंज कसा, कितना सच्चाई है ये तो समय बताएगा, और कितने लोग देश के हैं ये भी समय बताएगा, हम नहीं बताएंगे। लेकिन जिस तरह से अगर देखा जाए तो लोगों पे कितना प्रभाव पड़ता है ये वीडियो और इनका ये नारा, कहीं ऐसा ना हो कि यादवों में फूट डाल दे। तकलीफ तो सबको है, लेकिन नहीं, समाज को जोड़ के चलना है। और समाज हमारा वीडियो बनाने का यही उद्देश्य है कि जिस तरह से अखिलेश यादव और दिनेश लाल यादव निरहुआ का ये बयान है, उस बयान में कहां तक सच्चाई है आप लोग कमेंट करके बताइए। आज के लिए बस इतना ही, बने रहे वीडियो के साथ। फिर अगला वीडियो में जिस तरह से दिनेश लाल यादव निरहुआ हमेशा तीखा तंज कसते रहते हैं, कहीं ना कहीं ये अवहेलना है। अगर देखा जाए तो समाज को हम जोड़ने का काम करेंगे। म-, अखिलेश यादव भी सही हैं, एक तरफ से दिनेश लाल यादव भी सही हैं, बाकी पब्लिक सब जानती है, सभी लोग बुद्धिजीवी हैं, कोई बुद्धू नहीं है। आज के लिए बस इतना ही, बने रहे वीडियो के साथ। मैं हूं जितेंद्र और आप देख रहे हैं JOSH Express। नमस्कार।
Azamgarh में हुई मुलाकात में इन्होंने गजब का, मैंने देखा कुछ लोगों से इस तरह मिलते हैं, कुछ लोगों क्या क्या Azamgarh के सभी जनता से इस तरह से मिलना पहली बार मैंने किसी सांसद को देखा और इस सांसद ने वाकई इतिहास रच दिया। अच्छा लगा, क्योंकि वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे भी पड़ा है, तो आगे देखें।